Hello friends, welcome to my rocking support YouTube channel. इस video पे आज हम लोग डिस्कस करेंगे localhost में जो लारावेल का project हम लोग डिप्लॉय किया, इस project को कैसे Live Server पे डिप्लॉय करेंगे। तो Live Server मतलब आप लोग को एक hosting चाहिए और एक डोमेन चाहिए, ठीक है, तभी इस project को लाइव कर पाओगे आप लोग server पे, ठीक है, पब्लिकली आप इस project को host कर पाओ। तो मैंने एक hosting परचेस किया, shared hosting, जो hostinger से मैंने परचेस किया, और एक डोमेन परचेस किया गोडैडी। डोमेन और hosting को कैसे पॉइंट करना है, मार्च करना है, ठीक है, इसके लिए मैंने ऑलरेडी एक video बना के रखे हैं, इसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगा। तो चलो स्टार्ट करते हैं। तो ये हो गया मेरा localhost में जो project मैंने डिप्लॉय किया वो यहाँ पर चल रहा है, पीएचपी आर्टिसन सर्व पे चल रहा है, ठीक है, छोटा सा एक स्कूल मैनेजमेंट सिस्टम है। तो फर्स्ट काम हम लोग का क्या होगा, इस project का जो रूट डायरेक्टरी है वहाँ पर हम लोग को जाना होगा, ठीक है। मेरा project का root directory this P C, C drive, XAMPP, H T docs और मेरा यहाँ पर project फुल website मास्टर को डबल क्लिक करके ओपन करेंगे। तो यहाँ पर मेरा project का फाइल्स एंड फोल्डर है। तो अभी हम लोग क्या क्या करेंगे, यहाँ पर जितना फाइल एंड फोल्डर है ऑल सिलेक्ट करेंगे, ठीक है। Then इसको जिप करेंगे, राइट क्लिक करेंगे, add to archive, then zip को सिलेक्ट करेंगे, then okay button के ऊपर क्लिक करेंगे, ठीक है। जिप हो रहा है तो देखो यहाँ पर एक फाइल भी क्रिएट हो गया, zip file school website master बोल के, ठीक है। थोड़ा वेट करेंगे हम लोग, कंप्लीट हो गया, एक जिप फाइल भी हम लोग को मिल गया, ठीक है। नेक्स्ट हम लोग को क्या करना होगा, इस project का, इस project का जो डेटाबेस है, ठीक है, एक डेटाबेस भी चाहिए, डेटाबेस भी होता है, ठीक है, डायनेमिक project के लिए। वो डेटाबेस कहाँ है हम लोग का, हम लोग का डेटाबेस हम लोग पीएचपी में एडमिन के हम यहाँ पर है। तो इसको क्या कैसे ओपन करोगे हम एक बार दिखा देते हैं। पहले तो आप लोग को जैम्प ओपन रहना चाहिए, ठीक है, जैम्प ओपन रहना चाहिए। तो जैम्प ओपन करेंगे तो हम लोग तो, तो देखो यहाँ पर अपाचे माइस्क्यूएल दोनों ही चल रहा है, ठीक है। तो localhost टाइप करना है, देखो यहाँ पर पास से दिखा रहे हैं, localhost टाइप करोगे, यहाँ पर देखो पीएचपी माई एडमिन के ऊपर क्लिक करोगे, ठीक है। Then इस project का जो डेटाबेस है लारावेल स्कूल बोल के, ठीक है, इसको पूरा हम लोग एक्सपोर्ट करेंगे। इस डेटाबेस को पहले एक्सपोर्ट करेंगे, तो एक्सपोर्ट बटन के ऊपर क्लिक करो, एक्सपोर्ट बटन के ऊपर फिर से क्लिक करो, ठीक है। तो देखो यहाँ पर एक्सपोर्ट हो गया। इस फोल्डर आइकन के ऊपर क्लिक करेंगे हम लोग, यहाँ पर देखो मिल गया। इसको कॉपी करके हम लोग project डायरेक्टरी के अंदर ले जाते हैं, ठीक है। हम लोग को जहाँ पर project है यहाँ पर ले जाते हैं, ठीक है। तो हम लोग को दोनों चीज़ मिल गया, एक डेटाबेस फाइल मिल गया डॉट एसक्यूएल फाइल और project का, अ, फाइल्स एंड फोल्डर फॉर्मेट में मिल गया, ठीक है।
ओके, नेक्स्ट हम लोग को क्या करना है, Hostinger पे लॉगिन करना है, ठीक है। लॉगिन करने के बाद ऐसे एक होम पेज मिलेगा। तो देखो यहाँ पर hosting दिख रहा है, तो मैंने जो hosting परचेस किया प्रीमियम वेब hosting, ठीक है, और इस hosting के अंदर अभी तक फोर website host करके रखे हैं, ठीक है। अभी हम लोग क्या करेंगे, विश्वास एंटरप्राइज डॉट इन बोल के जो मेरा डोमेन है, इस डोमेन के अंदर हम लोग इसको रन करेंगे, हम बोले थे आपको, तो इसके ऊपर क्लिक करना है, ठीक है। आ गया विश्वास एंटरप्राइज डोमेन का जो डैशबोर्ड वो आप लोग देख पा रहे हो, ठीक है। Then हम लोग क्या करेंगे, फाइल मैनेजर के ऊपर क्लिक करेंगे, ठीक है, फाइल को upload करने के लिए। फाइल मैनेजर ओपन हो गया, पब्लिक अंडरस्कोर एचटीएमएल को डबल क्लिक करके ओपन करो, दिस फोल्डर इज एम्प्टी, ठीक है, एम्प्टी। अभी यहाँ पर हम लोग कौन सा फाइल्स एंड फोल्डर upload करेंगे, जो हम लोग project का जो project को लेके पूरा project को लेके जो जिप फाइल हम लोग क्रिएट किया था, ठीक है। इसको आप बात एक बार कॉपी कर लो, आसान होगा थोड़ा। कॉपी किया, Hostinger पे जाओ, यहाँ पर देखो एक upload का आइकन दिख रहा है, ऊपर क्लिक करो, फाइल के ऊपर क्लिक करो और यहाँ पर कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर दो, ठीक है। तो यहाँ पर भी और एक तरीका है, आप लोग धीरे धीरे मतलब स्टेप बाय स्टेप भी जा सकते हो। चलो दिखा देते हैं। This PC, drive, RAM, H T docs, मेरा project है आपका स्कूल website मास्टर, और यहाँ पर मेरा देखो यहाँ पर स्कूल website मास्टर, ठीक है। इसको सिलेक्ट करेंगे, जिप फाइल को सिलेक्ट करेंगे, ओपन बटन के ऊपर क्लिक करेंगे, ठीक है। Now it is uploading, okay okay upload हो गया, ठीक है। अभी इसको हम लोग अनजिप करेंगे, एक्सट्रैक्ट करेंगे, ठीक है। राइट क्लिक करो इस जिप फाइल के ऊपर, देन एक्सट्रैक्ट ऑप्शन के ऊपर क्लिक करो और यहाँ पर डॉट स्लैश करो और कुछ नहीं करना, ठीक है। क्या होगा, public underscore HTML folder के अंदर एक्सट्रैक्ट होके चल जाएगा, देखो, ठीक है। डॉट स्लैश देन एक्सट्रैक्ट, देखो पब्लिक अंडरस्कोर एचटीएमएल के अंदर पूरा project का फोल्डर आ गया जो हम लोग का localhost में था, ठीक है, आ गया। अभी हम लोग चाहते तो यहाँ पर जिप फोल्डर को, जिप फाइल को डिलीट भी कर सकते थे, चलो डिलीट कर देते हैं, और फिर डिलीट, ओके डिलीट करते कर देते हैं, ठीक है। अभी हम लोग एक बार डोमेन को रिफ्रेश करके देखते हैं क्या होता है, ठीक है, कुछ भी नहीं। इसके लिए छोटा सा और एक काम करना है, ठीक है। एक एच टी एक्सेस फाइल यहाँ पर upload करना है, नहीं तो क्रिएट करना है। तो क्रिएट कैसे करेंगे हम लोग, न्यू फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे, यहाँ पर dot H T A double C E double S, ठीक है, देन क्रिएट बटन के ऊपर क्लिक करो, ठीक है। और यहाँ पर थोड़ा सा एक कोड वगैरह लिखना होगा, तो मेरे पास एक कोड है, इसको आपको दे देंगे डिस्क्रिप्शन बॉक्स में, नहीं तो आप लोग देख के भी लिख सकते हो, ठीक है। तो पूरा कॉपी करेंगे, कॉपी करेंगे, Hostinger पे जाएंगे और H T doc H T H T access file के अंदर इसको पेस्ट कर देंगे। Then save button के ऊपर क्लिक करेंगे, ठीक है। सेव हो गया, इसको क्लोज करो और यहाँ पर देखो एच टी एक्सेस फाइल यहाँ पर आ गया, ठीक है। Then फिर से हम लोग एक बार वो डोमेन पे आके एक बार रिफ्रेश करेंगे तो देखो कुछ दिख रहा है, दिख रहा है, ठीक है। मतलब यहाँ पर project हम लोग का रन हुआ है, ठीक है। लॉगिन बटन के ऊपर क्लिक करो, ठीक है। लॉगिन करने का एक बार ट्राई करते हैं हम लोग यहाँ पर, ठीक है। चलो रजिस्टर करते हैं, पहले रजिस्टर करते हैं, ठीक है। रजिस्टर बटन के ऊपर क्लिक करो, क्या हुआ, एक डेटाबेस एरर मिला है, ठीक है। मिलेगा ही क्योंकि हम लोग डेटाबेस अभी तक यहाँ पर upload ही नहीं किया, ठीक है। तो डेटाबेस को upload कैसे करेंगे हम लोग, कौन सा डेटाबेस को upload करेंगे, जो डेटाबेस हम लोग एक्सपोर्ट किया है, जो यहाँ पर हम लोग इसको स्टोर करके रखा है, ठीक है। फिर से Hostinger पे आओ, Hostinger पे आ गया हम लोग विश्वास एंटरप्राइज का डैशबोर्ड पे। यहाँ पर फाइल मैनेजर पे जाके हम लोग फाइल वगैरह upload कर दिया, यहाँ पर project भी चल रहा है लेकिन डेटाबेस का एरर दिख रहा है, ठीक है। हाँ, Hostinger का डैशबोर्ड पे आ गया, विश्वास एंटरप्राइज का डैशबोर्ड पे आ गया। Then यहाँ पर देखो एक डेटाबेस का एक बटन दिख रहा है, ठीक है, इसके ऊपर क्लिक करो, ठीक। अभी यहाँ पर एक डेटाबेस क्रिएट करेंगे हम लोग पहले, ठीक है। तो ये हो गया, एक प्रीफिक्स होगा, इस ये होता है कुछ यहाँ पर। चलो लारा अंडरस्कोर बोल दे दिया, ठीक है। वही कॉपी करके यहाँ पर पेस्ट कर then यहाँ पर एक पासवर्ड देना होगा, तो पासवर्ड चलो हम लोग यहाँ से जनरेट कर लेते हैं। तो ऊपर क्लिक करोगे तो पासवर्ड जनरेट हो जाएगा, ठीक है। ओके, पासवर्ड जनरेट हो गया, इसको कॉपी करके रखना है हम लोग को, ठीक है। चलो इसको कॉपी कर लेते हैं। Then create button के ऊपर क्लिक करो, ठीक है। डेटाबेस देखो यहाँ पर क्रिएट हो गया, पासवर्ड भी हम लोग को मिल गया, ठीक है। ओके, अभी नेक्स्ट हम लोग क्या करेंगे, यहाँ पर जो क्रेडेंशियल हम लोग को मिला है, इस क्रेडेंशियल को हम लोग को डॉट ई एन वी फाइल में देना है। तो डॉट ई एन वी फाइल हम लोग को कहाँ पे मिलेगा, public public underscore H T M L folder के अंदर। एक बार दिखाते हैं, ठीक है। चलो बैक करते हैं, पब्लिक फाइल अंडर फाइल मैनेजर तो क्लिक करो, पब्लिक अंडरस्कोर एच के अंदर जाओ, ठीक है। यहाँ पर देखो डॉट ई एन वी बोल के एक फाइल दिख रहा है, इसके ऊपर क्लिक करो, राइट क्लिक करो, एडिट बटन के ऊपर क्लिक करो, ठीक है। तो देखो यहाँ पर डीबी डेटाबेस, तो यहाँ पर डेटाबेस नेम देना है। तो डेटाबेस नेम क्या है हम लोग का, फिर से Hostinger पे हम लोग जाते हैं एक बार, और यहाँ पर डेटाबेस के ऊपर क्लिक करेंगे और यहाँ पर देखो डेटाबेस डेटाबेस और डेटाबेस नेम यहाँ पर दिख रहा है, ठीक है। और पासवर्ड हम लोग यहाँ पर कॉपी करके ही रखते थे, ठीक है। यहाँ पर चलो इसको दे देते हैं, नहीं तो हम लोग को फिर से ओपन करना होगा, ठीक है। पासवर्ड यहाँ पर हम लोग दे दिया और यहाँ पर पहले डेटाबेस का नेम देंगे हम लोग, डेटाबेस का नेम कॉपी, डेटाबेस का नेम यहाँ पर दे दिया, ठीक है। और यहाँ पे जाके इसका यूज़र नेम, माई का यूज़र नेम हम लोग यहाँ पर देंगे, ठीक है। हो गया। यहाँ पर डेटाबेस का नाम दिया, यूज़र नेम दिया और पासवर्ड भी यहाँ पर दे दिया। Then बटन के ऊपर क्लिक करो, ठीक है। डेटाबेस का क्रेडेंशियल, डेटाबेस क्रिएट कर लिया, डेटाबेस क्रेडेंशियल भी हम लोग दे दिया। अभी हम लोग क्या करेंगे, फिर से हम लोग hosting बार पे जाएंगे। यहाँ पर देखो enter P H P my admin दिख रहा है, ठीक है। इसके ऊपर क्लिक करो तो देखो यहाँ पर मेरा डेटाबेस भी क्रिएट हो गया, जो डेटाबेस हम लोग क्रिएट किया लारा अंडरस्कोर स्कूल बोल कर, ठीक है। अभी इस डेटाबेस के अंदर कुछ भी नहीं है। हम लोग को क्या चाहिए, localhost में जो डेटाबेस का जो टेबल वगैरह था यहाँ पर हम लोग को लाना है। तो कैसे लाएंगे, हम लोग एक्सपोर्ट बटन के ऊपर क्लिक, सॉरी इंपोर्ट बटन के ऊपर क्लिक करेंगे, चूज फाइल के ऊपर क्लिक करेंगे और हम लोग क्या किया था, डॉट एसक्यूएल बोल के एक फाइल देखो हम लोग एक्सपोर्ट किया था localhost से, ठीक है, लारावेल स्कूल, ठीक है। यहाँ पर देख सकते हो आप लोग, ठीक है। तो इसको सिलेक्ट करेंगे, ओपन बटन के ऊपर क्लिक करेंगे, then import button के ऊपर क्लिक करेंगे। तो देखो यहाँ पर इंपोर्ट हो गया, ठीक है। localhost में जितना फाइल्स टेबल वगैरह था डेटाबेस के अंदर, सेम एज it is इस डेटाबेस के अंदर सेम टेबल यहाँ पर आप लोग देख पा रहे हो, ठीक है। अभी एक बार project पे हम लोग जाते हैं। project का पहले हम लोग डोमेन को रन करेंगे, ठीक ठाक चल रहा है। रजिस्टर बटन के ऊपर क्लिक करते हैं। यहाँ पर चलो मैंने पहले से ही एक क्रेडेंशियल दे के रखे थे, तो आप लोग देख सकते हैं। यूज़र टेबल ओपन करोगे तो, तो यहाँ पर, ठीक है। तो चलो लॉगिन करके देखते हैं पहले, ठीक है। यहाँ से ले लेते हैं पहले ईमेल आईडी को ले लेते हैं, कॉपी, लॉगिन करो और यहाँ पर पासवर्ड मैंने सेट किया था, लॉगिन बटन के ऊपर क्लिक करो, एंटेना चल रहा है, ठीक है। देखो विश्वास इंटरप्राइज के अंदर same as it is localhost में जैसे चल रहा है, डैशबोर्ड यहाँ पर एज it is यहाँ पर टैली कर लो, ठीक है। localhost में चल रहा है जैसा सेम एज इट इज़ मेरा Live Server में चल रहा है, Live Server में चल रहा है विश्वास एंटरप्राइज डॉट इन पे। यहाँ पर क्लास पेज क्लिक करेंगे तो देखो यहाँ पर चल दिख रहा है आप लोग को क्लास स्टूडेंट। अभी यहाँ पर कोई डेटा वगैरह नहीं है, ठीक है। एडमिशन ओपन localhost में सेम यहाँ पर आप लोग को मिल जाएगा, जैसा Live Server पे है localhost में जैसा है Live Server सेम चल रहा है। तो ऐसे करके आप लोग localhost में जो project आप लोग डिप्लॉय किया लारावेल का, उस project को मैंने जो स्टेप किया पूरा एग्जैक्ट स्टेप है, इस project को आप स्टेप को फॉलो करके आप लोग Live Server पे project को रन कर सकते हो, डिप्लॉय कर सक-, डिप्लॉय कर सकते हो। Okay, that's it, tata, bye bye, see you.